बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेटा एक और छोटा सा टॉपिक है जिस टॉपिक का नाम है Thermometry. हमने Thermometry के बारे में पढ़ा है कि Thermometry है क्या। बेटा छोटा सा टॉपिक है आपके इस वाले पहले वाले लॉन्ग क्वेश्चन के साथ जो हमने पहले लेक्चर में पढ़ा था derivation of absolute zero. Absolute zero की डेरिवेशन के बाद आगे पेज नंबर है आपकी बुक में 48, 48 पेज पे है Thermometry का क्वेश्चन। बेटा ये Thermometry शॉर्ट क्वेश्चन में आपसे बोर्ड वाला एग्ज़ाम में पूछता है Thermometry का क्वेश्चन भी कभी-कभी। तो आइए हम Thermometry के बारे में पढ़ते हैं। बेटा Thermometry है क्या? Thermometry बेटा एक टेक्निक है, एक आर्ट है। किस चीज़ की आर्ट सर? बेटा ये एक आर्ट है of measuring temperature of substance. किसी भी सब्सटेंस का टेम्परेचर मेयर करने के लिए ये उसके जी बेटा, बेटा ये एक आर्ट, Thermometry बेसिकली क्या है? Thermometry एक आर्ट है। Thermometry the art of measuring temperature of the substance. किसी भी सब्सटेंस का टेम्परेचर मेयर करने के लिए जो आर्ट है, जो तरीक़ेकार है, उस तरीक़ेकार को हम क्या कहते हैं? Thermometry कहते हैं। आइए बेटा इसके बारे में हम मज़ीद डिटेल से डिस्कस करते हैं। Thermometry है क्या? Thermometry बेसिकली तीन स्केल्स पे डिपेंड करती है। तीन स्केल हैं Thermometry के। There are three scales, there are three scales of temperature. बड़ा ही आसान सा टॉपिक है, आप लोगों ने मैट्रिक में भी पढ़ा होगा और वैसे भी आप लोगों ने देखा ही होगा कहीं ना कहीं। अच्छा बेटा इसके बारे में हम पढ़ते हैं। पहला इसका जो स्केल है वो है सेल्सियस स्केल, या इसको हम कहते हैं सेंटीग्रेड स्केल। क्या कहते हैं? सेंटीग्रेड स्केल, सेल्सियस स्केल या सेंटीग्रेड स्केल। सबसे पहली बात बेटा, सेंटी का आपको पता है, सेंटी मीन हंड्रेड, हंड्रेड वाला स्केल, इसको हम क्या कहते हैं? सौ वाला स्केल, हाँ अल्फाज। अच्छा बेटा अलेक्जेंडर सेल्सियस एक साइंटिस्ट का नाम था। क्या था? अलेक्जेंडर सेल्सियस, जिसने इस इस सेल्सियस स्केल को इंट्रोड्यूस करवाया। जी बेटा ये बेटा बड़ा ही मज़ेदार टॉपिक है। इसमें अलेक्जेंडर सेल्सियस ने सेल्टी सेंटीग्रेड या सेल्सियस स्केल इंट्रोड्यूस करवाया था। सेंटी का मतलब होता है सौ, सौ वाला स्केल, इसे हम आम अल्फाज में कहते हैं सौ डिग्री सेल्सियस। अच्छा बेटा इसे सौ ही क्यों कहते हैं उसके बारे में हम पढ़ते हैं। बेटा ये ऐसा टेम्परेचर स्केल है जो दुनिया में तीन कंट्रीज़ हैं, दुनिया में टोटल के, दुनिया में वैसे तो काफ़ी कंट्रीज़ हैं आप जानते हैं बेटा, दुनिया में तीस ऐसे कंट्रीज़ हैं, तीन सॉरी तीस नहीं तीन, तीन ऐसे कंट्रीज़ हैं फुल वर्ल्ड, पूरी दुनिया में तीन ऐसे कंट्रीज़ हैं। कौन कौन से? पाकिस्तान उन तीन में से है जो जिसमें टेम्परेचर का जो यूनिट यूज़ होता है ज़्यादातर वो कौन सा होता है? सेल्सियस स्केल। आप देख रहे होते हैं हम अपने इर्द गिर्द भी सेल्सियस ही यूज़ कर रहे होते हैं कि आज हमारे इन्वायरमेंट का टेम्परेचर ये है, और मतलब पाकिस्तान में ये सेंटीग्रेड बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, बाकी ममालिक में सेंटीग्रेड बहुत कम यूज़ होता है। अच्छा बेटा आगे इसके बारे में पढ़ते हैं, सेंटीग्रेड बेसिकली क्या है ज़रा देखते हैं। सर आप हमें एक बात तो बताएं। जी बेटा पूछें। सर मेरा सवाल ये है कि आइस सॉरी आइस नहीं, मैं गलत बोल रहा हूँ। अच्छा सर, मेरा सवाल ये है कि हमने सेंटीग्रेड सेंटीग्रेड तो बहुत नाम सुना हुआ है, आप हमें काइंडली ये तो बताएं कि ये सेंटीग्रेड सेल्सियस ने, जो अलेक्जेंडर सेल्सियस था, उसने ये स्केल बनाया कैसे? बेटा ये इसमें तो कोई बड़ी बात नहीं थी, बहरहाल वो साइंटिस्ट था तो उसने बना दिया। आइए हम देखते हैं बेटा उसने बेसिकली उसने मेहनत किस तरह से मेहनत की थी और अल्लाह ताला ने उसको इनाम भी दिया, जिसके देखें आज का आज हम लोग याद रखते हैं कि सेल्सियस एक बंदा था, अलेक्जेंडर सेल्सियस, जिसने सेल्सियस स्केल बनाया। बेटा ये बड़ी बात होती है कोई आपको बड़े लंबे अरसे तक याद रखे और वो भी आपके नॉलेज की वजह से। अल्लाह ताला ये बेटा हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस पाक है जिसका मफ़हूम है कि मरने के बाद इंसान को तीन चीज़ें तीन चीज़ें जो है मरने के बाद भी इंसान को फ़ायदा देती हैं। बेटा वो कौन सी तीन चीज़ें हैं? कितनी चीज़ें हैं? तीन चीज़ें। बेटा वो कौन कौन सी हैं? नंबर एक, नंबर एक पे है सालेह औलाद, अच्छी औलाद जो इनसे इंसान की, जैसे वो अपने पीछे अच्छी औलाद छोड़ जाता है जो उसके लिए दुआ करता है। बेटा दूसरी है सदका जारिया, जो वो सदका करके गया हो और ऐसा सदका जो सदा चलता रहा हो, जो काफ़ी लंबे अरसे तक चलता रहा हो, बेटा वो सदका उसके लिए निजात का ज़रिया बनता है। तीसरा ज़रिया जो है उसकी निजात का वो है, तीसरा ज़रिया बेटा जो उसकी निजात का है वो क्या है भला? वो है उसका इल्म, वो वाला इल्म जिसकी मदद से लोग फ़लाह पाएँ, जिसकी मदद से लोग अपने मामलात को हल करें, फ़ायदे वाला इल्म जिसे हम कहते हैं फ़ायदे वाला इल्म। बेटा वैसे तो ये चूँकि मुसलमान नहीं थे, इनकी अल्लाह ही जाने, अल्लाह ताला इनके साथ क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे, हम उनके दिल को तो नहीं जानते थे। बहरहाल आज हम उनके नॉलेज को डिस्कस कर रहे हैं, तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ ये एक अच्छी बात शेयर कर दी जाए। अच्छा बेटा आइए हम पढ़ते हैं कि अलेक्जेंडर सेल्सियस साहिब ने किस तरह से एक स्केल बनाया। जी मेरे बच्चों, अलेक्जेंडर सेल्सियस ने ना एक शीशे की, जैसे ये पेंसिल है ना, एक शीशे की ऐसी ट्यूब ली, उस ट्यूब के अंदर इसने फिल किया मरकरी को। उस ट्यूब के अंदर क्या किया बेटा, इसने मरकरी को फिल किया। जैसे ही इसने उसमें मरकरी को फिल किया, इसने उस पर पॉइंट्स लगा दिए, नंबर्स नहीं लिखे थे, क्या किया, पॉइंट्स लगा दिए। बेटा इसने वो वाला अपनी वो वाली जो शीशे की ट्यूब थी वो इसने आइस में रखी। आइस में कब रखी? उसके मेल्टिंग पॉइंट पे। कहाँ पे रखी बेटा? मेल्टिंग पॉइंट पे, जहाँ पे आइस पिघलना शुरू कर देती है। बेटा उसने उसके मेल्टिंग पॉइंट पे वो ट्यूब आइस के अंदर रख दी। जब उसने वो ट्यूब आइस के अंदर रखी तो उसने देखा कि वो पारा जो था मरकरी का वो सबसे नीचे वाले पॉइंट पे था, ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पे था, यानी एक एक ख़ास पॉइंट पे था। उस ख़ास पॉइंट को उसने नाम दिया ज़ीरो डिग्री सेल्सियस। उस ख़ास पॉइंट को उसने नाम क्या दिया? ज़ीरो डिग्री सेल्सियस। बेटा इस तरह जब उसने इसी ट्यूब को यहाँ पे बॉइलिंग पॉइंट पे रखा तो यहाँ पे टेम्परेचर एक ख़ास पॉइंट पे आके रुक गया। बॉइलिंग पॉइंट में जब वाटर बॉयल हो रहा था तो टेम्परेचर ना बढ़ा ना कम हुआ, एक ख़ास पॉइंट पे रुक गया। वो ख़ास पॉइंट को उसने नंबर दे दिया हंड्रेड डिग्री सेल्सियस। इस तरह से उसके पास एक स्केल बन गया। बेटा उसने उस स्केल के साथ क्या किया, उसने बेटा उसने इन वैल्यूज़ के साथ क्या किया, उसने ज़ीरो डिग्री को इस साइड पे लिखा और बीच में उसने एक डिस्टेंस मेयर किया और बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट के दरमियान एक डिस्टेंस मेयर किया। वो डिस्टेंस कितना आया, सौ का, ज़ीरो से सौ तक गया ना, तो सौ का डिस्टेंस आया। बेटा उसने उस स्केल को हंड्रेड पार्ट्स में इक्वली डिवाइड कर दिया। यही वहाँ पे बता रहा है, कहता है हंड्रेड इक्वल पार्ट्स में उसने उस स्केल को डिवाइड कर दिया। उसने एक स्केल को क्या किया बेटा, एक स्केल को एक डिग्री का, उसने कहा एक पार्ट, सौ हिस्से किए उसने इसके, इस वाले डिस्टेंस के, उसने एक पार्ट को एक डिग्री सेल्सियस कहा। उसने एक पार्ट को किस क्या नाम दिया, एक डिग्री सेल्सियस, अपने नाम से उसने नाम दिया एक डिग्री सेल्सियस। समझ आ गई बेटा ये बात आपको। आइए हम अब दूसरे स्केल के बारे में ज़रा। बेटा सिमिलरली एक साइंटिस्ट थे फ़ारेनहाइट, उनका नाम था फ़ारेनहाइट, और फ़ारेनहाइट स्केल के बारे में अब हम पढ़ेंगे। बेटा एक साइंटिस्ट थे G D Fahrenheit, G D Fahrenheit उनका नाम था। उसने अपने नाम पे एक स्केल और बनाया और उस स्केल को उसने नाम क्या दिया, फ़ारेनहाइट स्केल। बेटा ये वाला स्केल कहाँ पे यूज़ होता है, मेडिकल के, मेडिकल फील्ड में। जैसे हम बताते हैं ना हमारे बॉडी का टेम्परेचर क्या है, हमारे बॉडी का टेम्परेचर 98 फ़ारेनहाइट डिग्री सेल्सियस हो तो नॉर्मल होता है, 98 से नीचे जाए तो हम कहते हैं बड़ी ठंड लग रही है, और 102 पे चला जाए तो हम कहते हैं इसको बड़ा शदीद बुखार है, और 103 पे चला जाए तो हम कहते हैं इसको मज़ीद तेज़ बुखार है, 104 पे चला जाए तो हम कहते हैं भाई ये तो बचने वाला ही नहीं है, बेटा 106 पे चला जाए तो कहते हैं सर वो बंदा नहीं रहा, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अच्छा बेटा यहाँ तक आपको समझ आई फ़ारेनहाइट स्केल बेसिकली इसकी क्या वैल्यूज़ हैं, ये है क्या फ़ारेनहाइट स्केल, इसके बारे में हम बना पढ़ते हैं अभी इसने ये किस तरह मेयर किया। जी मेरे प्यारे बच्चों, फ़ारेनहाइट ने बेटा क्या किया, फ़ारेनहाइट ने भी ऐसा ही एक स्केल बनाया आइस वाला, और उसने वो जब स्केल जो है ना रखा आइस में तो वो कहाँ पे आके फिक्स हो गया, रुक गया 32 डिग्री सेल्सियस पे, सॉरी सेल्सियस पे नहीं फ़ारेनहाइट पे। तो बेटा 32 एक पॉइंट था जिस पे आके वो रुक गया। उसने छोटे छोटे पॉइंट बनाए और उस पॉइंट को नाम दिया। इसी तरह ये, ये स्केल थोड़ा लेंथी था, बड़ा था ये स्केल ना, तो उसने उस स्केल को नाम दिया 32 डिग्री फ़ारेनहाइट स्केल। और बेटा इसके साथ इसने मेयर, इनके इसने भी डिस्टेंस मेयर किया। जब इसने बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर का देखा तो वो कहाँ पे आया, 212 फ़ारेनहाइट डिग्री फ़ारेनहाइट स्केल पे। तो बेटा समझ आइए आपको, जैसे वो ज़ीरो से आया था 100 डिग्री सेल्सियस पे, ये आया 32 डिग्री से 212 फ़ारेनहाइट सेल्सियस स्केल पे। अच्छा बेटा जब हमने इसको देखा तो हमें पता चला कि इसके दरमियान जब उसने हिस्से बनाए हमने तो वो कितने हिस्से बने, 180 इक्वल पार्ट्स। कितने हिस्से बने, 180। उसने एक पार्ट को नाम दिया वन फ़ारेनहाइट, अपने नाम से उसने नाम दिया। एक पार्ट को कितना नाम दिया, वो एक फ़ारेनहाइट स्केल, जैसे उसने उधर दिया था इस तरह बेटा सिमिलरली इसने इधर नाम दिया इनको। अच्छा बेटा यहाँ पे क्या चीज़ आपने देखनी है, यहाँ पे हमने ना एक बात नोट की, हमने देखें उसमें पार्ट बन रहे थे 100, किसमें सर 100 बन रहे थे, सेल्सियस वाले में बन रहे थे 100 पार्ट, इसमें कितने पार्ट बन रहे हैं 180। बेटा हमने ना कुछ नोट किया, अच्छा बेटा, आप लोगों को एक बात नज़र आ रही होगी कि एक पार्ट इज़ इक्वल टू एक फ़ारेनहाइट एक सौ अस्सी इक्वल पार्ट है। देखिए बेटा कितने ज़्यादा पार्ट हैं और उसमें तो कम पार्ट आए थे। बेटा हमने जब नोट किया ना, हमने क्या नोट किया यहाँ पे कि एक डिग्री जितना हिस्सा था ना इस स्केल पे, यानी फ़र्ज़ करें ये एक स्केल था, पैमाना था ये एक, हमने कहा इस पैमाने में एक डिग्री इतना डिस्टेंस था ना, जब हमने इतने डिस्टेंस में फ़ारेनहाइट को नोट किया तो वो कितना आया वन पॉइंट एट, कितना आया बेटा one point eight Fahrenheit degree, degree Fahrenheit, one degree किसने के इक्वल आया वन पॉइंट एट फ़ारेनहाइट के इक्वल आया, यानी उधर से एक डिग्री और इधर से एक इशारिया आठ फ़ारेनहाइट डिग्री सेल्सियस। अच्छा बेटा इसके आगे चलते हैं थोड़ा सा नेक्स्ट, अभी आपको इनकी इंटर कन्वर्जेंस भी बताएंगे, फ़िलहाल आपको जस्ट स्केल का थोड़ा सा आइडिया दे रहे हैं हम लोग के स्केल होते क्या हैं। आइए बेटा केल्विन स्केल के बारे में पढ़ते हैं। केल्विन स्केल है क्या जी? बेटा केल्विन स्केल किसके बारे में पढ़ने जा रहे हैं? केल्विन स्केल के। केल्विन स्केल के बारे में, केल्विन स्केल का दूसरा नाम है एब्सोल्यूट स्केल। बेटा एब्सोल्यूट का मतलब क्या होता है? इंतहाई दर्जे का, इंतहाई दर्जे का। एक लॉर्ड केल्विन, लॉर्ड केल्विन नाम था उसका, जिसने ये इंट्रोड्यूस करवाया ये वाला स्केल। बेटा ये है एब्सोल्यूट स्केल। सर इसका क्या मतलब है इंतहाई दर्जे का? बेटा इंतहाई दर्जे का, बेटा जैसे हम इंतहाई दर्जे का, इंतहाई दर्जे का मतलब ये है कि एक ख़ास दर्जा। सर कौन से वाला ख़ास दर्जा? बेटा मैंने आपको बताया था कि एक ऐसा पॉइंट, क्या चीज़, एक ऐसा पॉइंट, फ़र्ज़ करें ये एक सिलेंडर है, ये एक सिलेंडर है, इसमें गैस के मॉलिक्यूल्स हैं। बेटा ये मॉलिक्यूल ऐसा ख़ास इंतहाई स्केल, इंतहाई दर्जा, ऐसा दर्जा जहाँ पे ये मॉलिक्यूल्स की मोशन क्या हो जाए, सीज़ हो जाए। हमने पढ़ा था ना, सीज़ हो जाए। जी मेरे प्यारे बच्चों, तो कौन सा इंतहाई दर्जा कौन सा हुआ? वो वाला दर्जा जहाँ पे बेटा ये टेम्परेचर की इंतहा है। केल्विन स्केल का मतलब है टेम्परेचर की इंतहा। जैसे हम कहते हैं ना the person is absolutely idiot, ये इंतहा दर्जे का बेवकूफ़ इंसान है। ये बेटा वही, ये टेम्परेचर का वो वाला पॉइंट है, एब्सोल्यूट स्केल, ये वो वाला स्केल है जो इंतहाई दर्जे का स्केल है, जैसे जहाँ पे मॉलिक्यूल्स की मोशन क्या हो जाती है, सीज़ हो जाती है। अच्छा बेटा आगे हम पढ़ते हैं इसके बारे में। कहता है इसी ने भी इस तरह आइस ली और बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर लिया। इसने कहा कि आइस जब इसने अपने स्केल पे नोट की तो वो टेम्परेचर क्या था, 273 केल्विन, और बॉइलिंग पॉइंट फिर कितना आया, 273 केल्विन, 373 सॉरी केल्विन। जब इसने इसके दरमियान पार्ट्स नोट किए तो इक्वल पार्ट्स कितने बने, 100। एक डिग्री पार्ट्स कितने के इक्वल बना, एक केल्विन के इक्वल बना। आइए बेटा इनके बारे में एक नेक्स्ट टॉपिक पढ़ते हैं, बड़ा मज़ेदार टॉपिक। आपसे बोर्ड के एग्ज़ाम में इसमें से कुछ नहीं पूछता, आपसे क्या पूछता है वो मैं आपको ज़रा बता देता हूँ यहाँ पे। बेटा आपसे पूछता है, मेरे प्यारे बच्चों, आपसे वो कहता है इंटर कन्वर्जन ऑफ स्केल के स्केल्स की इंटर कन्वर्जन करें। कौन कौन से स्केल की इंटर कन्वर्जन करें? बेटा कहता है कि आपने फ़ारेनहाइट से जाना है किसमें, डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर में। आप किस तरह जाते हैं, ये इक्वेशन है डिग्री सेल्सियस वाला टेम्परेचर में आपका टेम्परेचर जो है वो किस में चला जाएगा, डिग्री सेल्सियस में। कब? जब आप पाँच बटा नौ इंटू फ़ारेनहाइट के साथ डैश माइनस थर्टी टू लगाएंगे तो आपका टेम्परेचर किस में चला जाएगा, डिग्री सेल्सियस में आपका टेम्परेचर चला जाएगा। बेटा जी आप फार्मूला यूज़ करेंगे तो आपकी वैल्यूज़ किस में चली जाएंगी, डिग्री सेल्सियस में चली जाएंगी। जैसे मिसाल के तौर पर आपसे मैं पूछता हूँ, बेटा मुझे बताएं ninety eight Fahrenheit scale, ninety eight Fahrenheit scale को डिग्री में कन्वर्ट करें। बेटा आप ये वैल्यू सेम रखेंगे, फ़ारेनहाइट की जगह पे क्या पुट करेंगे, नाइन्टी एट डिग्री फ़ारेनहाइट की जगह पे आप पुट करेंगे। जब आप पुट करेंगे तो आपका आंसर किस में चला जाएगा, सारा का सारा डिग्री सेल्सियस में। जो भी वैल्यू आएगी वो क्या किस में आएगी, डिग्री सेल्सियस में। जब आप ये कैलकुलेट करेंगे, मैं आपको बता देता हूँ कितनी आएगी, थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस। कितनी आएगी बेटा, थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस। बेटा आपको पता है आपके जो जॉब टेस्ट होते हैं ना, जॉब टेस्ट में पूछता है what is the body temperature, what is the normal body temperature, एक इंसान की बॉडी का टेम्परेचर क्या होता है, तो आप कहते हैं नाइन्टी एट फ़ारेनहाइट डिग्री फ़ारेनहाइट या थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस। समझ आ गई? अच्छा बेटा आगे पढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं ज़रा क्या कहता है। बेटा नेक्स्ट वो बता रहा है कि अगर हमें करना हो डिग्री से फ़ारेनहाइट में जाना हो तो तब हम कैसे जाएंगे। तो बेटा उसके लिए उसने बस इंटर कन्वर्जन की है, थोड़ी सी इक्वेशन की, कहता है Fahrenheit is equal to nine over five in degree Celsius plus thirty two. बेटा अगर मैंने आपका टेस्ट लिया ना तो ये क्वेश्चन लाजमी आएगा कि इंटर कन्वर्जन ऑफ स्केल वाला क्या क्वेश्चन आएगा, शॉर्ट क्वेश्चन में आपसे पूछूंगा मैं कि इंटर कन्वर्जन ऑफ स्केल के बारे में बताएं। जी बेटा इंटर कन्वर्जन के बारे में पढ़ने से पहले हम ज़रा एक छोटा सा मज़ेदार सा एमसीक्यूज़ क्यों ना देख लें। कहता है which temperature is common on degree Celsius and Fahrenheit scale. ये जो दो स्केल हमने पढ़े थे ना, ये फ़ारेनहाइट वाला और इससे पहले जो डिग्री वाला पढ़ा था, कहता है इसमें कौन सा ऐसा पॉइंट है जो फ़ारेनहाइट पे भी सेम होता है और डिग्री सेल्सियस पे भी सेम होता है। बेटा वो है माइनस फोर्टी। क्या है? माइनस चालीस। बेटा माइनस चालीस ऐसा पॉइंट है जो डिग्री सेल्सियस पे भी और फ़ारेनहाइट पे भी दोनों पे क्या होता है, सेम होता है। ऐसे ऐसे एमसीक्यूज़ दरअसल एंट्री टेस्ट में पूछे जाते हैं आपसे। ओके अच्छा बेटा आगे क्या कहता है, कहता है डिग्री से, से डिग्री सेल्सियस से आप फ़ारेनहाइट पे किस तरह जाएंगे। फ़ारेनहाइट आप इस साइड पे लेंगे nine by five into degree Celsius, degree Celsius की अगर डिग्री सेल्सियस की वैल्यू जस्ट पुट करेंगे और उसमें थर्टी टू ऐड कर देंगे। सर किस तरह थर्टी टू ऐड करेंगे? बेटा यहाँ पे बताया था एक डिग्री फ़ारेनहाइट कितना है, एक आशारिया आठ, ये nine point nine by five एक आशारिया आठ ही बनते हैं। आठ, आठ डिग्री आप यहाँ पे लिखेंगे, थर्टी टू उसमें ऐड करेंगे तो आपका आंसर किस में चला जाएगा, फ़ारेनहाइट डिग्री सेल्सियस। जी बच्चे तो सबसे आखिर में, सबसे आखिर में है कि के टू डिग्री सेल्सियस, आपने केल्विन में जाना है डिग्री सेल्सियस में। डिग्री सेल्सियस से केल्विन में जाना है या केल्विन से डिग्री सेल्सियस में जाना है, तो दोनों के लिए आप सेम फार्मूला यूज़ कर सकते हैं। बेटा केल्विन में जाने के लिए आपको पता है आप degree Celsius plus two seventy three point one six add उसमें करते हैं तो आप किस में चले जाते हैं, केल्विन में चले जाते हैं। ओके, डन हो गया। आज का बेटा आपका लेक्चर यहीं पे ख़त्म होता है। अपना ख्याल रखिएगा और दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।